तो आज के व्लाग में हम थेलियर्स की बात करेंगे। और फेलियर्स के फायदे क्या है। यह अच्छे जी हैं फेलीयर्स के बारे में, वह उसकी बात करेंगे। तो फेलियर को जो है वह बहुत घराब रप्पूटेशन मिली हुए है। Papalyaero Papalyaero कि real world में भी fail होना बुरी बात होगी पर असलियर में ऐसा है नहीं real world में एक तरीके से fail होना अच्छी बात है तो ऐसा कैसे वो समझते हैं तो पहला फाइदा failure का यह होता है कि जब आप fail होते हो तो आपको बुरा लगता है बहुत ज़्यादा कि यार fail हो गया हमारा उसमें effort लगाता है मैनत लगे तो इसके बावजूत fail हो गया हमने इतनी कोशिश करी उसके बाद भी fail हो गया तो उससे क्या आता है कि आपको जब बुरा लगता है तो जो उससे learnings आते है उसको आप और seriously लेते हैं और ध्यान से लेते हो तो जब आगे बढ़ते हो और आगे कुछ और काम करते हो तो आप उन learnings को अपने साथ लेके जाए और उसका बहुत फाइदा है दूसरी चीज यह है कि एक बंदे ने जिसने try किया है और fail हुआ है वो हमेशा उस बंदे से बैतर होगा जिसने try नहीं किया यह कैसे मैं example दे के समझाता हूँ तो मान लो कि आपने एक business start करने की कोशिश की या business start किया ठीक है अपने दो-तीन महीं ने business अपना चलाने कोशिश करी पर नहीं चली नहीं चला आपका business वो business fail हो गया ठीक है अब एक तो यह आप दुखी हो गए कि आप business चलानी बुरी बात है अब आप फिर से job market में चले गए कि चलो job ढूंटे है business वो चला नहीं तो जब आप job market में जाते हो तो आप बाकी सारे candidates से आगे खड़े होते हो वो इसलिए क्यूंकि आपने एक business चलाने की कोशिश की experience आया है वो इतना valuable है कि वो शायद आपसे कोई 5 साल ज्यादा experience दोगा आपकी field में उससे भी ज्यादा valuable वो experience होता है तो अगर आपको अगर hire किया जाता है किसी company में अगर आपने अपना एक business fail किया हुआ है तो आपको अगर कोई hire करता है तो आप उसकी company में भी उस तरीके स सोचोगे कि अब चारों तरफ से सोच पाओगे कि एक business कैसे चलता है किस चीज का impact आता है क्या चीज कैसे चलती है तो यह एक वही बंदा समझ सकता है जिसने एक business चलाने की कोश्चित हो सकती है एक normal employee सिर्फ अपनी job तक ही ज्यान रगता है कि यह मेरा गाम है यह कर दिया ब तो आप देख सकते हैं कि कैसे आप फैल तो हुए अपने business में पर उसने आपको job market में फाइदा देला है कि अब आप आपकी job असानी से लग सकती है और आप अच्छा ज्यादा impact डाल सकते हो जहां पर भी आप काम करो तो यह फाइदा मिला आपको failure से और एक और example देता पर fail हो गए इसमें तो उसके बाद हमने अभी recently एक employee hire किया Facebook ads चलाने के लिए तो अब वो जिसको hire किया उसके पास काफी experience है Facebook ads चलाने का पर अब मैंने वो पहले चलाए हूए Facebook ads तो मुझे यह चीज़े मालूम है कि क्या-क्या चीज़े नही काम करती है क्या-क्या चीज़े करने से कुछ फायदा नहीं होता है तो हमने 100 तरीके की चीज़े try करें थी जिन में से कुछ काम नहीं करें ठीक है तो अब जब नया employee हमने hire किया उसको हम बता सकते हैं कि यह चीज़े हमने पहले try की हुई है और यह चीज़ नहीं चली हमारे लिए तो दुबारा से सेम गलत करने रहीं हमारे लिए तो उसको manage करना ज्यादा असान पड़ता है क्योंकि मैं मुझे मालुम है कैसी चीज़े काम करते है ना वो की घृती मोई जो भी कर रहा है सही कर रहा है अगर वो सेम गलतियां दुरा भी रहा होगा तो भी हम कुछ नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमें मालुम इन्य की facebook चलते हैं अब क्योंकि मैंने पहले चलाना कोशिश की हुए इसमें फैयल हो यह मालूम है कमसेगं कि यह चलते हैं और क्या क्या गलतियां नहीं करनी है तो जो नया बंदा आया उसको हम guide कर सकते हैं at least कि कैसे चलाने है और क्या गलती है दुबारा repeat नहीं करने है ठीक है तो ये फायदा मिला fail होने से एक ऐसी चीछ पर जो कि नहीं try करी और इस पर बुरी तरीके से fail होई पर उसका जो फायदा है वो एक अलग aspect में मिला failure को face करते हो तो वो आपको strength देता है आपको अंदर से strong बनाता failure कि आप आगे जाके और मुश्की सीज़े face कर सकते हैं क्योंकि जब failure होता है तो बड़ा दुख होता है बुरा लगता है और उससे फिर उभरते हैं आप फिर आप उससे आगे बढ़ते हैं तो उसमें बहुत strength लगती है तो यह strength जो है वो आपकी life में बहुत काम आती है क्योंकि life में आप चाहो ना चाहो failure तो हो गई और जब failure होगा तो जो उससे deal करने में बहतर होगा जो ज्यादा skilled हो इसले डील करने में वो निकल पाएगा इससे तो वो skill आपके पास आती है और failure की मज़े की बात है कि failure कभी असली दुनिया में ultimate नहीं होता ऐसे नहीं है कि आप fail हो गए तो हो गए अब हमेशा दोबारा try करोगे तो जब अगली बार आप try करोगे तो आपका जो पिछला failure है वो आपके लिए काम करेगा, आपको success बनाने कोगी तो इसलिए failure जो है वो असल दुनिया में बहुत अच्छी चीज है और वो आपके खित में काम करती है तो अगर आप कुछ भी try करते हैं तो आप एक बहुतर इंप्लॉई बन सकते हो अगर चाहो तो दुबारा बिजनस का भी try कर सकते हो इसमें आप वो बलतियों से सीख लेके दुबारा लगा सकते हो वैसे ही आप अगर succeed हो गए तो अच्छी बात है तो आप आगे बढ़ सकते हो तो यह ध्यान रखें कि failure जो है वो एक success के अंदर का procedure है success और failure जो है वो बापोसेट्स माने जाते है ऐसा है नहीं failure जो है वो success के अंदर का procedure का part है तो अगर आप failure से जाओ एक तब आके जाके success नहीं लिए उसे समझने के कोश्च करें और failure से उतना डरें नहीं और सामने से जाके failure लें जो चीजों को try करें और failure से डरें न तो यह आपके लिए काफी अच्छा काम करेगा जिरूर कोशिश करें बस